baba saheb ने मुझे कुत्ता समझ लिया। जी हाँ, आपको थोड़ा आश्चर्य लगा होगा कि मैं ये क्या बोल रहा हूँ, लेकिन ये सत्य घटना है। अगर आप baba saheb के चाहने वाले हैं, baba saheb के फॉलोअर हैं, तो इस वीडियो को समझने के लिए अंत तक ज़रूर देखें। और एक दो ऐसी रोचक कहानियाँ मैं आपके लिए लेके आया हूँ दोस्तों, इसी वीडियो में हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना। तो चलो शुरू करते हैं आज का वीडियो दोस्तों। मैं हूं आपका दोस्त मिथिलेश और आपने देखना शुरू कर चुके हैं MG Vlogs. आप सभी को दोस्तों नमो बुद्धाय, जय भीम। दोस्तों, baba saheb आम्बेडकर अपने ज़माने के संभवत सबसे पढ़े लिखे शख्स थे और किताबों को लेकर उनकी दीवानगी जग जाहिर थी। शुरू से ही पढ़ने लिखने के शौकीन baba saheb के पास उस जमाने में देश में किताबों का सबसे बेहतरीन संग्रह था। किताबों को लेकर उनका प्यार इस हद तक था कि वो सुबह होने तक किताबों में ही लीन रहते थे। चेन्नई से प्रकाशित होने वाले जय भीम को 13 अप्रैल 1947 के अंक में करतार सिंह पोलोनियस ने लिखा था, एक बार मैंने baba saheb से पूछा कि आप अपनी सारी किताबें कैसे पढ़ पाते हैं। इस पर उनका जवाब था, लगातार किताबें पढ़ते रहने से उन्हें ये अनुभव हो गया था कि किस तरह किताब के मूल मंत्रों को आत्मसात कर उसकी फिजूल की चीज़ों को दरकिनार कर दिया जाए। अनेकों किताबें पढ़ने वाले baba saheb पर तीन किताबों का सबसे ज़्यादा असर हुआ था। इनमें से पहली किताब थी लाइफ ऑफ टॉलस्टॉय, दूसरी किताब थी विक्टर ह्यूगो की ले मिजराल्ब और तीसरी थी थॉमस हार्डी की far from the madding crowd. मशहूर किताब इनसाइड एशिया के लेखक जॉन गुंथेरा ने लिखा है कि 1938 में जब rajgruh में baba saheb अंबेडकर से मेरी मुलाकात हुई थी तो उनके पास करीब 8000 किताबें थी। उनकी मृत्यु के दिन तक ये संख्या बढ़कर 35,000 तक हो चुकी थी। किताबों के प्रति दीवानगी को लेकर baba saheb के बारे में एक किस्सा और मशहूर है। baba saheb के निकट सहयोगी शंकरानंद शास्त्री रविवार 20 दिसंबर 1944 की दोपहर 1 बजे उनसे मिलने उनके घर गए थे, तो baba saheb ने उन्हें अपने साथ जामा मस्जिद इलाके में चलने के लिए कहा। उन दिनों वो baba saheb की पुरानी किताबें खरीदने का अड्डा हुआ करता था। दोपहर का वक्त था तो शंकरानंद ने baba saheb से यह कहने की कोशिश की कि अभी तो खाना खाने का वक्त हो रहा है, लेकिन baba saheb पर इसका कोई असर ना हुआ। baba saheb के जामा मस्जिद इलाके में होने की खबर चारों तरफ फैल गई। भीड़ उनके चारों तरफ इकट्ठा होने लगी। इस भीड़ में भी उन्होंने अलग-अलग विषयों पर करीब 2 दर्जन से ज़्यादा किताबें खरीद ली। baba saheb अपनी किताबों को किसी को भी पढ़ने के लिए उधार नहीं देते थे। वो कहा करते थे कि अगर किसी को उनकी किताबें पढ़नी है तो उनको उनके पुस्तकालय में आकर पढ़ना होगा। baba saheb के एक और अनुयायी नामदेव निमगड़े अपनी किताब in the tiger shadow the autobiography of an Ambedkarite में लिखते हैं, एक बार मैंने उनसे पूछा कि आप इतने लंबे समय तक पढ़ने के बाद अपना रिलैक्सेशन यानी मनोरंजन किस तरह करते हैं। उनका जवाब था कि मेरे लिए रिलैक्सेशन यानी मनोरंजन का मतलब एक विषय को छोड़ दूसरे विषय की किताब को पढ़ना है। निमगड़े ने आगे लिखा कि रात में baba saheb किताब पढ़ने में इतना खो जाते थे कि उन्हें बाहरी दुनिया का कोई ध्यान नहीं रहता था। एक बार देर रात मैं उनकी स्टडी में गया और उनके पैर छुए। किताबों में डूबे बाबा साहब बोले, टॉमी ऐसा मत करो। मैं थोड़ा अचंभित हुआ। जब बाबा साहब ने अपनी नज़रें उठाई और मुझे देखा और चौंक गए। वो पढ़ने में इतने ध्यान मग्न थे कि उन्होंने मेरे स्पर्श को उनका जो कुत्ता था टॉमी वो समझ लिया। ऐसे थे बाबा साहब के कुछ रोचक किस्से दोस्तों। I hope कि आपको ये information पसंद आई हो। आज तक किसी भी न्यूज़ चैनल या YOUTUBE में ये information पता नहीं किसी ने दिखाई या नहीं दिखाई, मैंने कोशिश करी मेरे तरफ से दिखाने की। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया हो, ये information पसंद आई हो। तो इस वीडियो को दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा बाबा साहब के फॉलोअर में शेयर करिए ताकि उन्हें भी ये बाबा साहब के किस्से पता चले। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप सभी को दोस्तों नमो बुद्धाय, जय भीम।